हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब लोग, hope करता हूँ सबी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आप लोगोंने forest guard का paper दिया था और मैं जानता हूँ कि आप लोगों को forest guard के result का बहुत बेसबरी से इंतजार है तो आज का मेरा वीडियो इसी विशेपर है आज मैं आपको forest guard के result की expected date बताऊंगा दोस्तो ये date हमें आयोग से हुई हमारी वारता के द्वारा और आयोग से सम्बंदित हमारे विशेश सूत्रों के द्वारा हमें प्राप्त हुई है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि forest guard का result कब तक आ सकता है उसकी expected date क्या है लेकिन उससे पहले दोस्तो आप मैंसे जिनोंने भी अभी तक मुझे subscribe नहीं किया है मुझे subscribe कर लीजिए क्योंकि आप मैंसे बहुत student मुझे comment में उन topics की query लेते हैं तो दोस्तो मुझे subscribe कर लीजिए जिससे forest guard से सम्मंदित हो या परिक्साओं से सम्मंदित किसी भी विसे पर कोई नई update आप तक सीधे पहुचाई जा सके चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो आपने पहले forest guard का written exam दिया था उसके बाद physical exam दिया था और मैं जानता हूँ कि आप लोगं के लिए भी बिल्कुल आसान नहीं था और form भने से लेके exam होने तक और इसके result आने तक जितना समय इस exam में लग गया है सायद ही किसी exam में पहले लगा हो तो आप जानते हैं कि 19 अगस्त 2021 को आयोग ने जो आपकी सारिडिक दक्षता परिक्षा हुई थी उसका पलणाम गोजित किया था तो इसके result के विशेपर बहुत बच्चों के मुझे कमेंट्स आये थे तो दोस्तो इसका जो result है वो September last week से लेके October 1st week में आने की पूरी-पूरी संभावना है और अगर मैं long term में आपको बताऊं तो 15 सितंबर से लेके 15 October के बीच में कभी भी result जारी हो सकता है तो जो भी अभियरती इस परिक्षा में सफल होने वाले हैं उन्हें मेरी अगरिम सुबकामनाए और जिनका कुछ नंबर से रह जाता है या जो पास नहीं हो पाते हैं वो भी निरास ना हो अभी आयोग ने बहुत सारी भरतिया निकाली हुई है आप उनके लिए तयारी करें पूरे मन से तयारी करें और दोस्तों ये dates एक expectations हैं हमें पूर्ण विश्वास पात्र सुरोतों से प्राप्त हुई है लेकिन result कई विशियों को सामने रखकर आयोग द्वारा जारी किया जाता है तो इस पर मेरी आप से अपील है अगर result किनी कारणों से इन dates पर जारी नहीं हो पाता है तो थोड़ा इंतजार और कर लीजिए क्योंकि पहले ही forest guard के exam पर बहुत बवाल हुआ है चाहे पेपल लीक का मामला हो लेकिन इस सबसे जो loss होता है वो student का होता है इसलिए आप बिलकुल निश्चिंत रहें और जो date आपको बताई गई हैं इनका इंतजार करें और IO को अपना काम करने दें ओके दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो और ऐसी जानकरी आगे भी पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और आप सभी को आने वाले रिजल्ट के लिए चैनल की तरब से best of luck मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू